हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सबको। आज मैं आपके साथ हरी मटर की दाल की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए हमको चाहिए हरी मटर, जो मैंने छील के दाने निकाल लिए थे ताज़ी ताज़ी मटर के। इसको बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे मिक्सर ग्राइंडर में और इसको ग्राइंड करके रख लेंगे। फिर इसमें ये सब डालूँगी। तो ये है अदरक, टमाटर, प्याज और लहसुन, इन सबको कट कर लेना है, अदरक लहसुन को कूट लेना है। मैंने कढ़ाई रख लिया था, गर्म हो गया था। मैं सबसे पहले डालूँगी लौंग, इसके बाद दो खड़ी इलायची, इसके बाद तेज़पत्ता। फिर हम इसको प्याज डाल लेंगे। उनको फ्राई होने के बाद प्याज को अच्छे से भून लेना है, बहुत ही अच्छे से भून के तब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर काट के रख लिया था, ये भून जाए, इसको डाल के तुरंत हम नमक डाल देंगे। नमक डाल के हम अदरक लहसुन कूट के जो रखा था वो डाल देंगे। इनको हम चला लेंगे थोड़ी देर। इसके बाद हम इसको ढक देंगे, इसको गल जाने देंगे एकदम। तब तक के लिए हम मसाले तैयार कर लेते हैं। एक चम्मच लिया गरम मसाला, इसके बाद लिया है लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च। इनको हमको मिला लेना अच्छे से। मैं पानी डाल दूँगी, इसको घोल के रख लूँगी। अभी ये हम देखते हैं कि हमारा टमाटर भुन गया। हाँ जी, बिल्कुल भुन गया है। तो हम इसको क्या करेंगे, अब हम मसाले डालेंगे इसमें। तो मसाले डाल के हम इसको चलाएंगे पहले अच्छे से। इसके बाद हम इसको ढक लेंगे और दो तीन मिनट ढक के इसको कम आंच पे ही भुनने देंगे ताकि ये अच्छे से उसमें तेल छोड़ जाए जब मसाले। तब हम इसमें डाल देंगे हरी मटर का जो हमने पीस के रखा है पेस्ट, वो डाल देंगे और हम इसको चलाएंगे और अच्छे से इसको मिला लेंगे, चलाते हुए मिला लेंगे हम अच्छे से। और इसको भी हम ढक के छोड़ेंगे, दो तीन मिनट पकने देंगे और लो फ्लेम ही रखना है हमें। अब ये हमारा देखिए भुन गया है, तो इसको एक बार चला के देख लेते हैं। कुछ इस तरीके का दिखने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो देखिए पहले हम बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, पहले हम इतना पानी डालेंगे। अब हम इसको चला के देख लेते हैं कि हमें और पानी की ज़रूरत है क्या। तो हाँ, बिल्कुल पानी की ज़रूरत है, और डाल देंगे हम, क्योंकि इसको हमको पंद्रह से बीस मिनट पकाना है कम आंच पे। तो अभी पानी डाल दिया, बस हो गया। और अब हम इसके बाद इसको ढक देंगे। तो पहले तो हम इसको हाई फ्लेम पे ऐसे ढक के पकाएंगे, फिर जब एक उबाल आएगा तो हम इसको लो फ्लेम पे पकने देंगे। तो ये देखिए एक उबाल आ गया है, कुछ इस तरीका दिखने लगा। फिर अब हम इसको बीच बीच में ढक के पकाते रहेंगे, देखते रहेंगे। तो ये कुछ इस तरीके का अब लगभग पक गया है। तो मैं डाल दूँगी थोड़ी सी कसूरी मेथी, इसको मैंने अपने हाथों से मसल लिया था। इसके बाद इसको हम डाल देंगे, फिर इसको भी अच्छे से उसमें मिला देंगे। और फिर देखिए अब ये मिल चुका है, हम इसको थोड़ा और पकने देंगे। अब ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, लगभग ये अब पक चुका है। तो अभी हम इसको एक बार ढक देंगे कसूरी मेथी डालने के बाद, ताकि उसमें से अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए। इसके बाद अब हम ये हमारा तैयार हो चुका है, अब हम लग इसको उतार लेंगे थोड़ी देर में। तो मैंने धनिया, हरा धनिया कटा हुआ रखा था, वो थोड़ा सा डाला है अभी। इसको डाल के बस इसमें पका ही लेना है धनिए को भी। इसके बाद उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
तो वो अभी हमारा तैयार हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब ये उतारने लायक हो गया है। तो अब हम गैस बंद करेंगे, इसको उतार लेंगे। मैंने इसको उतार लिया है, कुछ इस तरीके का दिख रहा है हमारा दाल। तो अभी आप लोग कहीं मत जाइएगा, रुकिए रुकिए, अभी एक चीज़ और बाकी है, इसमें बघार लगाना है अभी। तो देखिए ये मैंने लिया है कड़ी पत्ता, राई और जीरा और लाल खड़ी मिर्च और ये हींग, इन सबसे हमको बघार लगाना है। तो मैंने एक पैन गरम कर लिया, इसमें एक चम्मच भर के घी डालेंगे और इसके बाद हम डालेंगे सबसे पहले राई दाना, फिर जीरा, इसके बाद ये देखिए हींग। हींग के बाद हम डाल देंगे अभी ये अपना खड़ी लाल मिर्च, ये डाल के कड़ी पत्ता डालेंगे। इसके बाद अब हमारा तैयार है, अब हम बघार लगाएँगे। ये लग गया हमारा बघार और ये खुशबू से भर गया पूरा मेरा किचन। तो अभी हमारा तैयार हो गया एकदम बढ़िया सा दाल। अब ये आप रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो मिलती है एक नई रेसिपी के साथ। मेरे वीडियो को लाइक करना, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching. Bye bye दोस्तों।